Hello everyone, I am Kajal and welcome and welcome back to my channel KAJAL'S SAGA. I am back with another video. So yes, जो आज की वीडियो है उसमें मैं आपके साथ अपने सारे के सारे सिंगल blushes शेयर करने वाली हूँ। पैलेट्स वाले मैं आपके साथ अलग शेयर करूँगी। सो yes, यहाँ पर मैंने सारे के सारे अपने blushes ले लिए हैं एंड काफ़ी सारे हैं मेरे पास, तो मैं आपके साथ सारे के सारे शेयर करूँगी एंड यस review दूंगी मैं थोड़ा थोड़ा हर एक के बारे में, सो that आपको ठीक से इनके बारे में इंफॉर्मेशन मिल सके and if you wish to purchase them आप अकॉर्डिंगली इनको परचेज कर सके। सो यस, अब ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते and without any further delay let's get started with today's video. Okay, so start करते हैं सबसे पहले मेरे मोस्ट फेवरेट blush के साथ, जो काफ़ी ज़्यादा समर अप्रोप्रिएट है एंड मैं काफ़ी ज़्यादा इसको यूज़ कर रही हूँ। ये है myglamm का tint it up lip and cheek stain. So it's the water tint based blush and ये काफ़ी अच्छा है। इसमें वेराइटी ऑफ कलर ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। सो यस, ये वाटर टेक्सचर का होता है एंड इससे पहले कि ये ड्राई होना शुरू हो हमें इसे ब्लेंड कर लेना चाहिए, अदरवाइज ये स्टेन छोड़ देता है। सो uh, समर के हिसाब से वाटर स्टेन है ये एंड ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। आप देख सकते हैं इसकी एकदम वाटर वाली कंसिस्टेंसी है एंड ये बहुत अच्छा है समर के लिए। एंड अब तक आपने कोई भी वाटर tint ट्राई नहीं किया है सो आप ये वाला ट्राई कर सकते हैं। myglamm का अफोर्डेबल भी है एंड येट काफ़ी ज़्यादा अच्छा आ, काम करते हैं। सो मैं इधर हो जाती हूँ ताकि आपको सारे के सारे प्राइसेस भी इनके दिख सके कि अमेज़ोन पर इनके क्या प्राइसेस चल रहे हैं। सो येस, समर बेस्ड है एंड काफ़ी अच्छा है। एंड कोई ऐसा आप blush ढूंढ रहे हैं जो समर्स में टिक जाए एंड ज़्यादा वो हैवी भी ना हो, सो आप ये water based blush water based tint try out करके देख सकते हैं, ये काफ़ी ज़्यादा। ओके, जो नेक्स्ट है वो है मेरे पास लिप एंड चीक टिंट्स हैं Just Herbs के एंड ये मेरे पास दो शेड्स में अवेलेबल हैं। This is the shade zero seven rose coral and एक है मेरे पास रेड वाला brick red zero one brick red. So ये दो शेड्स हैं मेरे पास इनके Just Herbs के एंड ये मैंने पहले लिया था एंड ये मेरा नया वाला है। सो यस, पैकेजिंग भी ऑलमोस्ट चेंज हो चुकी है। सो यस, ये काफ़ी अच्छे हैं एंड आज मैंने ये वाला ही इसका अप्लाई किया हुआ है। सो यस, ये क्रीमी टेक्सचर है इनका, फिंगर से इजीली ब्लेंड हो जाते हैं। tint है आईज पर, लिप्स पर, चीक्स पर, तो ये अप्लाई कर सकते हैं इनको। सो, इनकी लॉन्गेटिविटी भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, अच्छे खासे टाइम तक ये चल जाता है। सो यस, Cream blush आप ढूंढ रहे हैं, आप इस टाइप के लिप एंड चीक टिंट्स आप ट्राई कर सकते हैं, जो कि लॉन्ग लास्टिंग होने के साथ साथ आपको डुअल पर्पस सर्व करता है। आप इनको चीक्स पर, लिप्स पर और आईज पर भी यूज़ कर सकते हैं। एंड समर्स में टिंट्स काफ़ी ज़्यादा इन रहते हैं, सो इस टाइप के water tints and cream tints भी आप ट्राई आउट करके देख सकते हैं। मेरे पास ny bae का cream blush and this is so this is how the packaging looks like. And इसमें जो मेरा शेड है वो है peach, yes peach. So it's light weight, it's cruelty free, ये ब्लेंड इजीली हो जाता है एंड फिंगर से भी ब्लेंड कर सकते हैं आप। लेकिन मैं इसको पहले फिंगर से ही ब्लेंड करती थी, लेकिन इसका सारा कलर कहाँ चला जाता था बिल्कुल पता नहीं चलता। देन मैंने इसको ब्रश से ब्लेंड करना शुरू किया तो इसकी जो कलर पे ऑफ था काफ़ी अच्छा आया। सो ये कुछ इस टाइप की ट्यूब पैकेजिंग में आता है and this is the applicator, वही लिपस्टिक वाला है and this is the shade. काफ़ी अच्छा पिंकिश शेड है एंड यस काफ़ी अच्छा लगता है लगाने के बाद। इजीली ब्लेंड तो हो जाता है फिंगर से, लेकिन इसका कलर पे ऑफ इतना अच्छा नहीं आता फिंगर से जितना अच्छा ब्रश से आता है। सो यस ये काफ़ी अच्छा blush है। अब अब तक मैं इसको यस जहाँ भी मैं किसी भी ओकेजन पर जा रही हूँ, किसी भी फंक्शन अटेंड कर रही हूँ, कोई भी, मैं इसको सबसे पहले यूज़ करती हूँ। देन उसको इसको सेट करने के लिए मैं कोई भी पाउडर blush यूज़ कर लेती हूँ। So yes this is the must have and affordable भी ny bae का आपको पर्पल पर एक्सक्लूसिवली ये मिल जाएगा। सो यस आप इसको भी ट्राई आउट करके देख सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा अच्छा blush है एंड काम भी बहुत अच्छा करता है।
okay नेक्स्ट
नेक्स्ट है मेरे पास फिर से ny bae का, ये है उनका मूज blush एंड यस मैंने ny bae के काफ़ी blushes ट्राई किए। सो, ये है उनका mousse blush and this is the packaging, outer packaging and ये फ्रॉस्टेड ग्लास बॉटल में आता है। सबसे पहले तो पैकेजिंग बहुत अच्छी मिलती है, अफोर्डेबल कैट अफोर्डेबल होने के साथ साथ इनकी पैकेजिंग भी बहुत ज़्यादा अच्छी है। सो yes जैसे ही आप इसकी लिड हटाएंगे आपको एक जेली टेक्सचर का मूज यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा इस टाइप से एंड बस ये आपको थोड़ा सा ही चाहिए होता है। So yes this is the and जैसे ही आप इसको ब्लेंड करना स्टार्ट करेंगे ना, ये अपने आप को एकदम पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर लेगा। ना ही ये क्रीम टेक्सचर का है, ना ही ये पाउडर है, बिल्कुल इसके मीडियम मीडियम कंसिस्टेंसी मैं कहूँगी। एंड जो इसमें मेरे पास शेड है वो है zero one rose wood romance and काफ़ी अच्छा पिंकिश शेड है। एंड यस जैसे कि मैंने आपको बताया, जैसे कि आप इसको ब्लेंड करेंगे ये अपने आप को काफ़ी अच्छे से पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर लेता है एंड बहुत अच्छा blush मैं कहूँगी इसे, बिल्कुल ही अलग है ये बाकी blushes से तो। एंड यस इसका प्राइस भी फॉर टेन ग्राम्स इसका प्राइस है rupees two ninety nine. But yes Purplle पर तो वैसे भी सेल चलती रहती है तो आपको ये ऑन डिस्काउंट ही मिलने वाला है। सो आप इसको भी ट्राई आउट करके देख सकते हैं। अगला है वो भी ny bae का है, ये है उनका sunset skyline blush, this one.
एंड जैसे ही हम इसको ओपन करते हैं this is the product. So ये उतना ज़्यादा पिगमेंटेड मैं नहीं कहूँगी, मुझे ये उतना ज़्यादा पिगमेंटेड नहीं लगा, but yes you can definitely build this on. So yes, जो इसमें मेरे पास शेड है कोरल करके शेड था, यस इस पर मेंशन नहीं है बट यस आपको मैं दिखा दूंगी, स्क्रीन पर दिख जाएगा आपको, कोरल करके इसका शेड है। एंड यस मैं आपको भी इसका कलर पे ऑफ दिखाती हूँ। So this is the colour and ये इतना ज़्यादा पिगमेंटेड नहीं कहूँगी मैं, but yes you can definitely build this blush and काफ़ी अच्छे से काम कर जाता है। ज़्यादा पिगमेंटेड भी नहीं होना चाहिए, मीडियम होना चाहिए। सो ये मीडियम है एंड यस अपने हिसाब से हम इसकी पिगमेंटेशन को कंट्रोल कर सकते हैं। सो यस ये अफोर्डेबल कैटेगरी के अंदर मैं कहूँगी बेस्ट blush है एंड आप इसको ट्राई आउट करके देख सकते हैं अगर आप बिगनर हैं। ओके, जो लास्ट blush है इस हॉल का, हॉल नहीं, सो यस जो लास्ट blush है इस वीडियो का वो है Blue heaven का kiss and blush lip and cheek tint. So it contains avocado oil and mango butter. So this is the how the packaging looks like and बहुत सारा प्रोडक्ट मिलता है आपको इसके अंदर। सो, इसमें जो मेरा शेड है वो है rosy dusk and cream product है, फिंगर से काफ़ी अच्छे से ब्लेंड हो जाता है, पिगमेंटेशन ऑन द पॉइंट है and yes lip and cheek stain है लिप्स पर, आईज पर and yes of course cheeks पर। डुअल पर्पस ये सर्व करता है। सो यस इसको ट्राई आउट करके देख सकते हैं। जो इसका एमआरपी है वो है 250 but yes on discount आपको Blue heaven के सारे के सारे प्रोडक्ट्स मिल जाते हैं। So you can go and check this out. ये भी मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा। सो, मैंने अपने फेवरेट्स आपके साथ सारे के सारे शेयर कर दिए हैं यहाँ पर and if you wish to buy them आप उनको खरीद सकते हैं एंड प्राइसेस भी आपने देख लिए होंगे, होंगे इनके side.
Yes, that
That's it and that's all for today's video. I hope मेरा सारा का सारा ये सिंगल blush वाला कलेक्शन आपको अच्छा लगा होगा। इस टाइप की वीडियो आपको अच्छी लग रही है so do let me know in the comment sections में। आप आगे भी आपके साथ काफ़ी सारी चीज़ें शेयर करूँगी ऐसे ही मेकअप से related and yes skin care से रिलेटेड। सो यस अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and stay happy.